Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा पैटर्न लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, इस पैटर्न को आप शॉल में, Cap में, Stoll में, Gents Sweater में कहीं भी डालिएगा फ्रेंड्स, बन के बहुत ही सुंदर नज़र आता है। फ्रेंड्स, ये रिवर्सिबल पैटर्न है, दोनों तरफ से एक जैसा दिखाई देता है। ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। यहाँ पे हम दोनों साइड को यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा बन के आता है। इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो आइए फ्रेंड देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। फ्रेंड्स, इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें सेवन के मल्टीपल में फंदे लेने होंगे। तो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी वन फंदे लिए हुए हैं। इक्कीस फंदे यहाँ सिलाई पे मेरे हैं। ये डिजाइन हमारा दो लाइन का है। दोनों लाइन को बहुत ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स। स्टार्ट करते हैं डिजाइन की फर्स्ट रो सीधी साइड। तो ध्यान से देखिएगा फ्रेंड। सबसे पहले एच के फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, धागे को अपनी तरफ लाएंगे। अब सात फंदों में हम डिजाइन बनाएंगे, देखिएगा, जिसमें कि चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। अब यहाँ स्टार्टिंग में हमारे पांच फंदे हो गए हैं। धागा पीछे करेंगे। अब इधर देखिएगा फ्रेंड्स, एक फंदा हमने सीधा बुनना है। सीधे फंदे को हम ऐसे नहीं बुनेंगे। सीधे फंदे को हमने फंदे के नीचे जो होल है इसमें हम सिलाई को डालेंगे पीछे की तरफ को और इसको हम सीधा बुन लेंगे। बाद में इस फंदे को ऐसे निकाल देंगे। बस सीधे फंदे पे आपने ध्यान देना है कि सीधे फंदे को हमने कैसे बुनना है। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे करके फिर से एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। फंदे के नीचे हम सिलाई को डालेंगे और इसको हम सीधा बुन लेंगे। बाद में इस फंदे को ऐसे निकाल देंगे। एच के फंदे को छोड़ के यही सात फंदे हमने पूरी रो में दोहराने हैं। चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा। फिर से धागे को अपनी तरफ लाएंगे, चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। सीधे फंदे को हमने नीचे वाले होल में सिलाई को डालेंगे और इसको हम सीधा बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ लाएंगे, उल्टे फंदे को हमने वैसे ही बुनना है जैसे हम नॉर्मली बुनते हैं। धागा पीछे करके सीधे फंदे को हमने इस तरीके से बुनना है। धागे को अपनी तरफ लाएंगे। अब देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ लास्ट में हमारे छह फंदे हैं, जिसमें कि एक हमारा एच का फंदा है। तो अब हमने पांच फंदे उल्टे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागे को पीछे करेंगे और एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में एच के फंदे को छोड़ के हमने चार फंदे उल्टे बुने हैं ना, लास्ट में देखिएगा, लास्ट में एच के फंदे को छोड़ के लास्ट में हमारे पांच फंदे उल्टे आए हैं। इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। अब आते हैं बैक साइड में। ये हमारे डिजाइन की सेकंड रो है। अब इधर ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, देखिएगा आपको ये सीधा फंदा दिखाई दे रहा है ना, ये वाला, तो इसको हमने सीधा बुनना है। पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे। अब चार फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार। जैसे हमने फ़र्स्ट रो के स्टार्टिंग में बुना था ना, पहले फंदे को स्लिप करेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, ऐसा हमने सेकंड रो के स्टार्टिंग में करना है। धागा पीछे करेंगे। अब देखिएगा फ्रेंड्स, ये सीधा फंदा दिखाई दे रहा है ना, इसके नीचे हमने सिलाई को डालना है और इसको हम सीधा बुन लेंगे। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे और एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे। धागे को पीछे करेंगे। अब सीधा फंदा है ना, इसको हम ऐसे नहीं बुनेंगे। सीधे फंदे को हमने हमेशा नीचे वाले होल में सिलाई को डालेंगे और इसको हम सीधा बुन लेंगे। दोनों साइड में हमने सीधे फंदे को इसी तरीके से बुनना है। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे और चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। धागे को पीछे करेंगे। ये सीधा फंदा है, इसको हम फंदे के नीचे वाले होल में सिलाई को डाल के सीधा बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। धागे को पीछे करके सीधे फंदे को हम इस तरीके से बुनेंगे। बाद में इस फंदे को ऐसे निकाल देंगे। फिर से धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे। अब देखिएगा फ्रेंड्स, लास्ट में एच के फंदे को छोड़ के लास्ट में हमारे पाँच फंदे हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे हमने उल्टे बुन लिए हैं। लास्ट में एच के फंदे को भी हम उल्टा बुन लेंगे। तो इधर देखिएगा फ्रेंड्स, डिजाइन की सेकंड रो में हमने क्या किया है देखिएगा। स्टार्टिंग में एच के फंदे को छोड़ के चार फंदे हमारे उल्टे आए हैं, तो टोटल ये पाँच फंदे हो गए हैं। ऐसे लास्ट में देखिएगा, एच के फंदे को छोड़ के पाँच फंदे हमने उल्टे बुनने हैं, टोटल छः फंदे हमारे हो गए हैं बैक साइड में। तो यहाँ पे सेकंड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब ये डिज़ाइन हमारा अच्छे से दिखाई देने लगा है। अब आपको इजीली पता लग जाएगा कि कौन सा फंदा हमने सीधा बुनना है और कौन सा उल्टा बुनना है। यहाँ पे हम फ़र्स्ट रो को फिर से रिपीट कर रहे हैं। एच के फंदे को स्लिप कर लेंगे, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। अब स्टार्टिंग में हमारे पाँच फंदे हो गए हैं। धागा पीछे करेंगे। अब सीधे फंदे को हमने वैसे ही बुनना है। फंदे के नीचे सिलाई को डालेंगे और ऐसे हम सीधा बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे और एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे। धागे को पीछे करके सीधे फंदे को हमने फंदे के नीचे जो होल है इसमें हम सिलाई को डालेंगे और इसको हम सीधा बुन लेंगे। तो एच के फंदे को छोड़ के यही सात फंदे हमने पूरी रो में दोहराने हैं। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। धागे को पीछे करेंगे, सीधे फंदे को हमने नीचे से डालना है सिलाई को और इसको हम सीधा बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे करके सीधे फंदे को हम नीचे डालेंगे होल में और इसको हम सीधा बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे। अब देखिएगा फ्रेंड्स, लास्ट में हमारे छह फंदे बचे हैं, एक फंदा इसमें हमारा एच का है। तो पहले हम पाँच फंदे उल्टे बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच। धागे को पीछे करके एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो लास्ट में टोटल हमारे छः फंदे हो गए हैं। तो यहाँ पे हमने फ़र्स्ट रो को फिर से रिपीट किया है। अब आते हैं बैक साइड में। अब इधर भी आपको डिज़ाइन अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। आपको इजीली पता लग जाएगा कि सीधा फंदा हमारा कौन सा है। यहाँ पे डिज़ाइन की सेकंड रो को हम रिपीट कर रहे हैं। पहले फंदे को पलवाई स्लिप कर लेंगे और चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। धागे को पीछे करेंगे। अब सीधे फंदे को हमने फंदे के नीचे वाले होल में डालेंगे सिलाई को और इसको हम सीधा बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे करके फंदे के नीचे वाले होल में हम सिलाई को डालेंगे और इसको हम सीधा बुन लेंगे। एच के फंदे को छोड़ के यही सात फंदे हमने पूरी रो में दोहराने हैं। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे और चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। धागे को पीछे करेंगे, सीधे फंदे को हमने नीचे से बुनना है। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। धागे को पीछे करके सीधे फंदे को हम नीचे वाले होल में सिलाई को डालेंगे और इसको हम सीधा बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे। लास्ट में हमारे छह फंदे हैं, जिसमें कि एक हमारा एच का फंदा है। तो पाँच फंदे पहले हम उल्टे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच। और एच के फंदे को भी हम उल्टा बुन लेंगे। तो टोटल हमारे छः फंदे हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी सेकंड रो बन के कंप्लीट हो गई है, जो कि हमने दोबारा रिपीट की थी। तो फ्रेंड्स, आगे अपनी इन्हीं दो लाइनों को बार बार दोहराते जाना है। जैसे कि यहाँ पे मेरे थर्टी फाइव फंदे हैं निडल पे। तो स्टार्टिंग में देखिएगा फ्रेंड्स, एच के फंदे को छोड़ के हमने चार फंदे उल्टे बुने हैं। बैक साइड में आके हमारे यहाँ पे छः फंदे हो जाते हैं। वो कैसे होंगे देखिएगा फ्रेंड्स, ये जो सीधा फंदा है ना ये वाला, ये इधर हमारा उल्टा हो जाता है, देखिएगा। तो अब यहाँ पे हमारे छः फंदे हो जाएँगे ना बैक साइड में, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छठा हमारा एच का फंदा है। तो बैक साइड में लास्ट में हमारे छः फंदे हो जाएँगे। ऐसे इधर भी देखिएगा फ्रेंड्स, एच के फंदे को छोड़ के यहाँ पे हमारे पाँच फंदे हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो टोटल छः फंदे हो गए ना। अब बैक साइड में आके हमारे पाँच फंदे हो जाएँगे। वो कैसे होंगे देखिएगा, ये जो उल्टा फंदा है ना, सीधे फंदे के बगल में जो उल्टा फंदा है, इधर हमारा सीधा हो जाएगा। देखिएगा, ये हमारा सीधा हो गया ना। तो स्टार्टिंग में हमारे पाँच फंदे हो जाएँगे एच के फंदे को जोड़ के। देखिएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो इस तरीके से हमारे चेंज हो जाएगा। स्टार्टिंग में एच के फंदे को लगा के हमारे पाँच फंदे हैं और लास्ट में एच के फंदे को जोड़ के टोटल हमारे छः फंदे हैं। तो इस तरीके से आपका डिजाइन बनता जाएगा। बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है फ्रेंड्स, दोनों तरफ से एक जैसा दिखाई देता है। इस पैटर्न को आप Gents Sweater में भी डालेंगे ना फ्रेंड्स, तो बहुत ही सुंदर बन के आएगा। बनाने में बहुत ही आसान है।
देखिएगा। तो फ्रेंड्स, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। उम्मीद करती हूँ आज का पैटर्न आपको पसंद आएगा। यदि पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।